एक छोटा सा गाउं था राइपुर। उस गाउं में बहुत ही कच्चे पक्के रास्ते थे जिसकी वज़ा से आए दिन हाथ से होते रहते थे। फिर एक दिन उस गाउं के कच्चे पक्के रास्तों को बनाने का काम एक इंजिनियर को बिलता है। उसी गाउं की रेवती नाम क की औरत का घर रास्ते में आ रहा था उसे इंजीनियर ने खाली करने के लिए कह दिया था रेवती और उसका पती घर खाली करने से मना कर देते हैं फिर रात में रेवती के पती की तव्यत अचानक खराब हो जाती है रेवती जल्दी से अपने पती को बैल गाड़ी में बैठाती है और उसे गाओं के बाहर सरकारी अस्पताल में ले जाने लगती है गाओं के कच्चे रास्ते खराब होने की वज़े से उन्हें अस्पताल तक पहुँचने में अधिक समय लग रहा था और इधर रेवती के पती की हालत बिगरती जा रही थी रेवती रेवती मेरी बात ध्यान से सुनो मेरा समय नस्ती का गया है अब मैं नहीं बचूंगा तुम्हें कुछ नहीं होगा हम जल्दी अस्पताल पहुँच जाएंगे जब तक रेवती अपने पती को अस्पताल लेकर पहुँचती है तो डॉक्टर बताते हैं कि उसके पती की रास्ते में ही मौत हो चुकी थी तुम मुझे चुड़कर नहीं जा सकते तुम नहीं मर सकते फिर वो रोते हुए अपने पती की लाश को बैलगाडी में लिटा कर वापिस अपने घर आ जाती है तो अपना घर देखकर उसके होश उड़ जाते हैं मेरा घर मेरा घर मत तोड़ो कोई रोको ही ने ये लोग मेरा घर तोड़ रहे हैं रेप्ती अपने सामने अपने ही घर को तूटते हुए देख कर बहुत रो रहे थी बाबुजी, बाबुजी मेरा घर मत तोड़ो, ये मेरे पती की आखरी निशानी है इंजीनियर रेप्ती की एक नहीं सुनता और उसके आगे ही उसके घर पर रोड रोलर चलबा देता है अपने घर पर रोड रोलर से घर को तूटते हुए देख रेप्ती ये सदमा बरदाश नहीं कर पाती और वो भी मर जाती है और फिर अगले ही दिन से वो इंजीनियर उस गाउं में सड़क बनाने का काम चालू कर देता है वो सबी आदमियों को उनका काम समझा देता है और रोड रोलर चलाने का काम शंभू नाम के आदमी को देता है फिर अगले ही दिन शम्भू नाम का आदमी रोड रोलर लेकर आ जाता है और वो उसे सड़क पर चलाने लगता है और जब उसका काम खत्म हो जाता है तो वो रोड रोलर एक जगह खड़ा करके अपने घर चला जाता है लिकिन फिर एक रात उस रोड रोलर को एक चुडैल चल कोई नहीं बचेगा, कोई भी नहीं, मैं किसी को नहीं चड़ूगी, सब को मार डालूगी, फिर तो वो चुडएल जैसे ही रात होती, रोड रोलर को सड़क पर चलाने लगती, और जो कोई भी उसे दिखाई देता, वो उसे अपने रोड रोलर से कुचल देती, जिसकी पर मेरा आज ही रात शेहर नहीं जा सकते, तुमें तो पता है न, चुडएल को जो कोई भी इनसान दिखाई देता है, उसे वो अपने रोड रोलर से कुचल देती है, और फिर वो आदमी अपनी पत्नी की बात नहीं सुनता, और रात में ही शेहर जाने लगता है, तब ही उसे रास्ते में रोड रोलर चलाती हुई चुडएल दिखाई देती है, और वो आदमी चुडएल को देखकर जैसे ही भागने लगता है, तब ही चुडएल की नजर उस पर पड़ जाती है, भागता कहाँ है, ऐसा कभी हुआ है, जो मेरे रोड रोलर से कोई बच पाया हूँ, फिर वो चुडएल हसते हुए अपना रोड रोलर उस आदमी के पीछे दोड़ा देती है, कोई नहीं बचेगा, सबको कुछल दूंगी, उस आदमी के आवाज कोई भी आदमी नहीं सुन पाता, और देखते ही देखते चुडएल अपना रोड रोलर लेकर उसके सामने खड़ी होती है, भोल तुझे मार दिया जाए या छोड़ दिया जाए रेकरल जी, मने छोड़ दो, मने छोड़ दिया जाए, हाँ जी, बस मने छोड़ दिया जाए, जा तुझे छोड़ दिया, आदमी खुश होते हुए, अरे आपने मने सच में छोड़ दिया हाँ तुझे छोड़ दिया जा जितना भाग सकता है भाग तो तेरी जान बच जाएगी यह क्या जल्दी कर देर मत कर भागता हूँ भागता हूँ चुड़ेल जी भागता हूँ जैसे ही चुडैल का रोल रोलर चालू होता है तो वो आदमी भागना चालू कर देता है वो चुडैल उस आदमी को इतना दोडाती है जब तक कि वो बेहोश नहीं हो जाता चुडैल उसे मरा समझ कर छोड़ देती है इतने में ही सुबह हो जाती है और फिर वो चुडैल भी दिन के उजाले में गायब हो जाती है फिर जैसे ही वो सभी गाउवाले उस आदमी को उठाते है पिर सभी गाउवासी सत्तू को उसके घर उसकी पतनी के पास ले जाते हैं और जैसे ही सत्तू को होश आता है वो गाउवासीों को बताता है किसी को भी समझ में नहीं आ रहा था कि चुडैल रात में रोड रोलर चला कर गाउं के आदमियों को क्यों कुछल रही है दिन में तो सभी आदमी सड़क का काम कर लेते पर जैसे ही रात होती तो सभी काम करने वाले सड़क का काम करने से मना करते थे इंजीनियर को सड़क का काम समय के मताबग जल्दी खत्म करना था तो इंजीनियर ने सभी काम करने वाले कर्मचारियों को बुलाया और उनसे कहा रोड रोलर सडक पर चलाती हुई घुमती है और जो कोई भी उसे दिखाई दे जाता है वो सीधा रोड रोलर उसके ऊपर चढ़ा देती है और उसे मौत के घाट उतार देती है मौत के कर्मचारी इंजीनियर की बात से सहमत हो जाते हैं और काम करने के लिए राजी हो जाते हैं हाँ अब चाहे हम काम रोकर करें या हसकर करें काम तो हमें करना ही पड़ेगा और फिर सभी कर्मचारी अपने अपने काम पर लग जाते हैं और फिर जैसे ही राद होती है तो चुडैल रोड रोलर चलाने लगती है चुडैल के रोड रोलर के आगे जो कोई भी आता चुडैल उसे कुचल डालती तब ही चुडैल की नजर इंजीनियर पर पढ़ती है तुबा करमचारियों को छोड़ कर इंजीनियर के पीछे रोड रोलर दोडा देती है चुडैल ये तो सची में चुडैल है इंजीनियर चुडैल को देख बड़ी तेजी के साथ भागने लगता है बाग ता कहा है अभी तो मुझे तुझ से अपना हिसाब चुकता करना है इंजीनियर आगे आगे भाग रहा था चुडैल उसके पीछे रोड रोलर बड़ी तेजी के साथ चला रही थी ये चुडैल मेरे पीछे क्यों बड़ी है परे मुझे मार कर ही मानेगी क्या चुडैल के डर की वज़े से सारे गाववासी अपनी जान बचाने के लिए भाग रहे थे उन में से बहुत से गाववासी तो चुडैल के रोड रोलर के नीचे कुचल कर मर चुके थे इंजीनियर की भागते भागते बहुत बुरी हालत हो जाती है और वो ठक कर जमीन पर गिर जाता है तभी सभी गाउवासी भी एकठा हो जाते हैं तभी चुडैल रोड रोलर पर बैठी इंजीनियर के सामने थी और जैसे ही चुडैल रोड रोलर इंजीनियर पर चलाने लगती है अरे तुम हो काउल और इसे क्यों मारना चाहती हो मैं किसी को नहीं छोड़ूँगी तुम सब को मार डालूँगी इस इंजीनियर की वज़े से मेरी जान चली गई और इसे मुझ पर जरा भी दया नहीं आई इसने मेरा ही घर तोड़ कर इसने ही मेरा घर तोड़ कर मुझे बेगर कर दिया वो भी जब मेरे पती की लाश मेरी गोद में पड़ी थी तब से मेरी आत्मा भटक रही है जब तक मैं सब को मार नहीं देती मुझे शांती नहीं मिलेगी मुझे माफ कर दो मुझे गलती हो गई चुड़ेल को इंजीनियर पर जरा भी दया नहीं आती और वो रोड रोलर उसके उपर चला कर उसे कुचल डालती है और फिर गायब होकर वहां से चली जाती है